दोस्तों, ब्रेन हम लोगों की बॉडी का सबसे इनक्रेडिबल पार्ट है। ब्रेन तो हर समय अपना काम करता रहता है। जब हम सोते भी हैं तब भी ब्रेन फंक्शन कर रहा होता है, हमारी हार्ट बीट, ब्रीदिंग को कंट्रोल करता है। वहीं स्पाइनल कॉर्ड, स्पाइनल कॉर्ड तो स्टूडेंट्स हमें इमीडिएटली रिस्पॉन्ड करने में मदद करती है। यानी कि ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड, इन दोनों ऑर्गन्स के बिना सर्वाइव करना इम्पॉसिबल है। अब आप खुद बताइए, जब ये दो ऑर्गन हम लोगों के सर्वाइवल के लिए इतनी ज़रूरी हैं, तो दोस्तों इनकी प्रोटेक्शन भी उतनी ही इम्पॉर्टेंट है। और इसीलिए ये जो ह्यूमन ब्रेन है फ्रेंड्स, ब्रेन एक बॉक्स लाइक स्ट्रक्चर के अंदर होता है जिसे हम कहते हैं स्कल। स्कल के अंदर एक फ्लूइड प्रेजेंट होता है जो शॉक एब्जॉर्बर का काम करता है, यानी कि ये फ्लूइड हमारे ब्रेन को किसी भी टाइप के शॉक से, इमीडिएट इंपल्स से प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। वहीं अगर मैं स्पाइनल कॉर्ड की बात करूं तो स्टूडेंट्स आप कभी भी अपने हेड की बैक साइड पर टच करके देखिएगा, आपको पता चलेगा कि एक हार्ड बम्पिंग सरफेस है हमारे सर के पीछे। ये जो हार्ड बम्पिंग सरफेस है ये हमारी स्पाइनल कॉर्ड को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। तो देखा आपने कैसे ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड हमारी बॉडी में Protected हैं और हमेशा हम लोगों को जिंदा रखती हैं। तो स्टूडेंट्स इसी के साथ हमने कंप्लीट कर लिया है आज का टॉपिक। अगले लेक्चर से हम लोग पता लगाएंगे कि कैसे हमारी बॉडी में मसल टिश्यूज मूव करते हैं। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले लेक्चर में।
I am sure students आपको ये लेक्चर बहुत ही पसंद आया होगा। तो अगर आप अपने हर कंसेप्ट को इतने ही मज़ेदार और इंटरेस्टिंग तरीके से क्लियर करना चाहते हैं तो डाउनलोड कीजिए हमारी PuStack app, जहां पर आपके लिए और भी बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं, जैसे कि sample papers, back exercise solutions, written answers and much more. So what are you waiting for? Download the app now.